अद्भुत अकल्पनी है अविश्वस्नी है फव्यता ऐसी कि हर कोई बस देखता ही रह जाए आकार ऐसा कि हर कोई बनावट को नजरों से तराशता ही रह जाए और आधुनिक्ता की मदद से परदे पर जब इस मंदिर के दिजिटल मॉडल को उता रहा तो हर कोई मंत्र मुग्द था UAE की राजधानी अबुधावी में भूमी पूजन के करीब दो साल बाद स्वामी नारायन संप्रदाय के हिंदू मंदिर का निर्मांट शुरू हो गया है गुरुवार को इसकी नीव डाली गई ये नीव मंदिर को मजबूत करेगी साथ ही मौसमी प्रभाव से भी इसे बचा कर रखेगी मंदिर में लगने वाले पत्थरों को भारत में अलग-अलग आकारों में काटा जाएगा और बाद में UAE में एक दूसरे से जोड़ कर मंदिर बनाया जाएगा पुचासनवासी श्री अक्षर पुरशोत्तम स्वामी नारायंट संस्थान का ये मंदिर करीब 14 एकड़ में बनाया जा रहा है पुधान मंत्री नरेंदर मोदी ने 2018 में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए मंदिर की आधार शिला रखी थी यूएई में करीब 30 लाख भारती है रहते हैं इसमें किसी भी तरह के लोहे का इस्तिमाल नहीं किया जा रहा है लोहे की बजाए फ्लाय आश कंक्रीट का इस्तिमाल किया जा रहा है मंदिर समिती के मुताबिक इस मंदिर के लिए भारत में 3,000 से अधिक शिल्व कार जुते हुए हैं करीब 5,000 टन इटालियन केरारा माबल पर नकाशी की जा रही है मंदिर का बाहरी हिस्सा करीब 12,250 टन गुलाबी बल्वा पत्थर से बनेगा जैपुर का हवा महल भी इन ही पत्थरों से बना है कहा जाता है कि इन पत्थरों में भीशन गर्मी जिल्ले के शमता होती है और 50 डिग्री में भी ये गर्म नहीं होती है अरब देशों में हिंदूों के मंदिर का आधार इतना भव्य है कि आने वाले समय में अब हर कोई उस कल्पना को साकार होता देख रहा है जिसको डमी मॉडल के रूप में उनके सामने रखा गया था ब्यूरो रेपोर्ट जी मीडिया